हाँ जी हाँ जी हाँ जी, मेरे प्यारे प्यारे CA इंटर वाले दोस्तों, तो अपन अपने चैप्टर के रिवीजन चैप्टर नंबर वन पे है अभी अपन। हालांकि मैंने पहले रिकॉर्ड वीडियोस करके दूसरी डाल दी थी साथ में, तो अब chapter number one nature objective and scope of audit, इसका फटाफट से रिवीजन मार लेते हैं। देखो रिवीजन है, थोड़ा सा जल्दी तो होना ही है, बट सर नहीं, हमको थोड़ा धीरे धीरे आराम से पढ़ना है सब कुछ। तो आपको बहुत से लोगों को पता होगा कि अपना फ्री वाला फास्ट ट्रैक बैच, हाँ जी सर, अपना फ्री वाला फास्ट ट्रैक बैच यूट्यूब पे अवेलेबल है, आप वो देख सकते हो, फ्री मिल जाएगा आपको, जिसमें ओनली ओनली 45 आवर्स, आप 48 आवर्स मान लो अप्रोक्सीमेटली, आपकी ऑडिट के कॉन्सेप्ट प्लस क्वेश्चन दोनों कवर है। अंडरस्टैंडिंग समझना तो होता है, प्लस जब तक रट्टा नहीं मारा ना, रट्टाफिकेशन जब तक एग्जैक्ट नहीं लिखा तो नहीं मिलेंगे, तो अपन मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो अंडरस्टैंडिंग रट्टाफिकेशन दोनों मैंने कवर कराया है सर, तो आप वो जाके देख सकते हो उसकी प्लेलिस्ट है अंडरस्टैंडिंग प्लस रट्टाफिकेशन, आज ही याद भी कराया, सब कुछ कवर है, कोई टेंशन मत लेना, इसके अंदर सब कुछ कवर है। भाई कुछ चैप्टर है जो मैंने कहा था लंबे वाले, उसके लिए आपको एडमिन कॉस्ट थोड़ी सी देनी होगी, सॉफ्टवेयर सब्सक्रिप्शन कॉस्ट है वो, और कुछ भी नहीं है, मतलब पाँच सौ हज़ार समथिंग कुछ, बाकी तो मैक्सिमम यूट्यूब पे अवेलेबल है, वो आप देख लेना, आपको चाहिए। अभी भी आपकी ऑडिट अच्छे से पूरी कंप्लीट हो सकती है। चलो सर अभी हम रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो कुछ चैप्टर आपको ऐसे बहुत से रिवीजन पे मिल जाएंगे जो इधर नहीं मिल रहे, फ्री फास्ट ट्रैक बैच में देख लेना, उधर वैसे भी सब कुछ ही, वैसे सब कुछ मिल जाएगा आपको एक तरह से। चलो यो, ये वाला चैप्टर वन वर्जन शुरू करते हैं। पहले मैंने दूसरी वीडियो अपलोड कर दी क्या, देखते क्या अपलोड होती है, ठीक है। चलो तो sir origin and history of audit, देखो, और ये कौन सी बुक से होगा सर? सर जी बुक है ना अपनी, ओनली 280 पेजेस की बुक है, जिसके अंदर क्वेश्चन प्लस कॉन्सेप्ट दोनों कवर है सर, क्वेश्चन भी और कॉन्सेप्ट भी, दोनों के दोनों कवर है, क्वेश्चन प्लस कॉन्सेप्ट। अब आप सोच लो भाई 280 में चार टेबुलर कलरफुल फॉर्मेट के अंदर देख लो आप, सुंदर सी बुक। याद करने की ट्रिक भी इसी में है, देखो ये मैंने ट्रिक दे रखी है जिससे याद करना है, क्वेश्चन हो गया, कॉन्सेप्ट हो गया और ये आंसर भी हो गया, मतलब कॉन्सेप्ट सब कुछ हो गया भाई। ये इसकी बेस्ट बुक बनाई है, क्वेश्चन कॉन्सेप्ट आंसर सब कुछ है इधर, कॉन्सेप्ट क्वेश्चन सब कुछ, ट्रिक भी है। ओनली 280 पेजेस के अलावा आपको कुछ नहीं करना, क्वेश्चन प्लस कॉन्सेप्ट दोनों इसमें हो जाएंगे। लेनी हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। चलो वरना शुरू करते हैं अपन सर। हाँ जी, तो origin and history of audit फटाफट से उड़ा दो इसको, कोई काम का नहीं है, मतलब रिवीजन चल रहा है ना, काम की चीजें करेंगे इसके अंदर। बस इतना रखना कि फोर्थ सेंचुरी बीसी के अंदर, बिफोर क्राइस्ट के अंदर वाला बीसी है ये वाला। तो अपने पास अपने जो वेद शास्त्र पहले ही बहुत अच्छे थे, तो उसके अंदर कौटिल्य अर्थशास्त्र में ऑलरेडी ये वर्ड डिस्क्राइब थी ऑडिट नाम की। ये एमसीक्यू में आ सकता है, लैटिन वर्ड है, कौन सा? ओडायर एक लैटिन वर्ड है जिससे ऑडिट बना है। इसका मतलब होता है टू हियर, सुनना, टू here. First auditor, ठीक है, ये छोड़ दो, सीएनडीजी ब्रिटिश इंडिया के टाइम पे आया था। आईसीआई जो अपना आईसीआई जो एक्ट हुआ है पार्लियामेंट के अंदर पास हुआ है, ठीक है। Meaning of audit, sir meaning of audit अपने क्लास में बहुत अच्छे से रटा है, तो सर अगर आप अपने बच्चों को ऑलरेडी याद है, audit is an independent examination, audit is an independent examination of financial information. क्या है ऑडिट? एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का, Whether it's PSL, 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 PSL. Audit is an independent examination of financial information. Audit is an independent examination of financial information. Audit is an independent exam. Audit is, साथ बोलो, audit is an independent, independent examination of financial information. Audit is an independent examination of financial information. PSL, PSL, PSL. चाहे वो प्रॉफिट ओरिएंटेड है या नहीं है, SL size कुछ भी हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ साइज और irrespective of legal form, irrespective of size and irrespective of legal form. अपन क्यों करते हैं? To, to express an opinion, to express an opinion, to express an opinion. तो audit is an independent, audit is an independent examination of financial information. Audit is an independent examination of financial information. PSL, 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 profit oriented है या नहीं, साइज कुछ भी हो, लीगल फॉर्म कुछ भी हो, ऑडिट होगा। With view of expressing an opinion. तो इंडिपेंडेंट ऑडिटर बिल्कुल इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उसका जो जजमेंट है दूसरे का सबऑर्डिनेट नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, not subordinate with the wishes and direction of other person. Financial information की ऑडिट करनी होती है अपन को एज एन जनरली, अपन को एज एन चार्टर्ड अकाउंटेंट जो अपन अभी डील कर रहे हैं, चाहे प्रॉफिट ओरिएंटेड हो या नहीं हो, मतलब एनजीओ की भी ऑडिट करनी पड़ेगी, साइज कुछ भी हो, चाहे बड़ी कंपनी छोटी कंपनी सबकी ऑडिट होगी। लीगल फॉर्म चाहे वो प्रोप्राइटरी पार्टनरशिप है, ओपीसी अंडर सेक्शन 8 कुछ भी, मतलब क्या ओपीसी कुछ भी, सबकी ऑडिट होगी ही होगी। To with view of expressing an opinion, opinion कौन सा देते हैं अपन पे? रीजनेबल अश्योरेंस। अपन क्या देते हैं सर? रीजनेबल अश्योरेंस देते हैं अपन इसके अंदर। वैसे वो पॉइंट चलो नीचे आएगा, सॉरी, तो, तो ओपिनियन अपन को क्या देना होता है? ओपिनियन देना होता है, अपन को ओपिनियन देना होता है। और ओपिनियन में जनरली क्या देना होता है? That financial statement true and fair, financial statement is true and fair, free from material misstatement, free from material misstatement, ठीक है। और ओपिनियन अपन को सिर्फ ओपिनियन देना है, अपन को फाइनेंशियल स्टेटमेंट खुद को बनाने नहीं है, वो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? वो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अपन को केवल ओपिनियन देना है जो ऑडिट रिपोर्ट में बताना है, डाल के बताना है। और अपन को देखना है कि FS should not mislead anybody. FS जो है ना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, अपन एज एन ऑडिटर अपन को सेटिस्फाई होना है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन रहा है वो किसी को मिसलीड ना करे, वो किसी को मिसलीड ना करे, ये अपन को सेटिस्फाई करना है, वो अपन को सेटिस्फाई करना है। तो, तो सर अपन को इसके अंदर ये देखना है कि आई, आई, अपन पहले याद कराऊं या समझाऊं? पहले याद कर, याद करा दूं क्या, या तो तुम, तुम अब क्या करूं? चलो पहले एक बार समझाता हूं फटाफट से एक बार कि एफएस कैसे मिस, याद करा रहा हूं मैं, याद करा रहा हूं, छोड़ो बाद में समझा देंगे, रिवीजन है ना, एग्जाम ओरिएंटेड कर लो चलो। तो इसके अंदर क्या अपन अपन ट्रिक देखी थी कि एफएस जो है ना जनरली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बनेगा। अगर एफएस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना मतलब वो ट्रू एंड फेयर है। अपन को क्या क्या देखना है कि वो मिसलीड ना कर रहा हो, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसी को मिसलीड नहीं कर रहा हो। तो अपन ने ये देखा था कि एफएस अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बन रहा है, एफएस अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बन रहा है मतलब वो ट्रू एंड फेयर है, मतलब वो ट्रू एंड फेयर है, इसका मतलब वो मिसलीड नहीं कर रहा, इसका मतलब वो मिसलीड नहीं कर रहा। मींस उसको ट्रू एंड फेयर कब कहलाएंगे? जब जो भी एंट्रीज हो, मतलब जेवी जर्नल वाउचर वाली एंट्रीज, जो भी एंट्रीज हो ना वो सारी की सारी पास हो गई हो, कोई भी स्किप नहीं हुई। जर्नल एंट्रीज जो भी हो सारी की सारी पास हो गई हो, एंट्रीज जो भी पास हो गई हो, कोई भी कोई भी स्किप नहीं हुई, कोई भी स्किप नहीं हुई। तो पहले जर्नल एंट्री पास होती है, पहले जर्नल एंट्री पास होती है, पहले क्या पास होती है? जर्नल एंट्री पास होती है, मतलब जेवी एंट्रीज पास होती है पहले एंट्रीज। एंड एंट्रीज को स्किप नहीं होनी चाहिए। एंट्रीज के बाद क्या बनता है, जनरल लेजर अकाउंट्स। एंट्रीज के बाद क्या बनता है, अरे नॉर्मल प्रोसेस है ना, एंट्रीज पास हुई जनरल वाउचर वाला, फिर उसके बाद बनेगा जनरल लेजर अकाउंट्स, उसके बाद क्या बनेगा जनरल लेजर अकाउंट्स। फिर इन सारी इंफॉर्मेशन से, इन सारी इंफॉर्मेशन से ही तो एफएस बनता है, इन सारी इंफॉर्मेशन से ही तो एफएस बनता है, इन सारी इंफॉर्मेशन से तो एफएस बनता है। तो सर अपनी ट्रिक क्या थी, सबसे पहले अपन ने देखा कि एफएस अगर अकाउंटिंग, सुन धीरे धीरे आराम प्यार से प्यार से प्यार से प्यार से, रिवीजन इसलिए थोड़ा जल्दी चल रहा है, धीरे देखना हो तो तुम देखो फास्ट ट्रैक मैंने प्यार से समझाया तुमको, ठीक है ना। तो भाई साहब और उसमें पैंतालीस अड़तालीस घंटे में सब कुछ कवर हो गया। चलो हाँ, तो सर अगर अपन को ना, अपन को देखना है कि एफएस किसको मिसलीड नहीं कर रहा, एफएस किसको मिसलीड नहीं कर रहा, मींस एफएस जो है ना वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना है। एफएस जो है मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना, अगर वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना है मतलब वो ट्रू एंड फेयर है, मतलब वो ट्रू एंड फेयर है, मतलब किसको मिसलीड नहीं मार रहा, मतलब किसको मिसलीड नहीं मार रहा है। तो ये कैसे पता पड़ेगा कि जितनी भी एंट्रीज है ना, एंट्रीज हो गई है, कोई स्किप नहीं हुई, जितनी भी एंट्रीज है ना वो एंट्रीज स्किप नहीं हुई, एंट्रीज स्किप नहीं हुई, और एंट्रीज के बाद ही तो, एंट्रीज के बाद ही तो क्या बनता है जनरल लेजर, और जनरल लेजर एंट्रीज इन सारी इंफॉर्मेशन को मिला के क्या बनता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट। जनरल लेजर तो एंट्रीज हो गई, एंट्रीज और जनरल लेजर अकाउंट्स के सबको मिला के, सारी इंफॉर्मेशन को मिला के तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है, ठीक है ना। तो सर ये अपनी ट्रिक थी, ये अपनी क्या थी अभी ट्रिक थी। अब इसके बाद क्या है, देखो एफएस जो है ना वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से बनना चाहिए, तो अपन को देखना है फाइनेंशियल स्टेटमेंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना है, जितने भी क्लासिफिकेशन डिस्क्रिप्शन वगैरह थे सब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बने हैं। एफएस अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना है मतलब वो ट्रू एंड फेयर है, मतलब वो ट्रू एंड फेयर है। तो अपन को देखना है कि बिल्कुल true and fair asset liability result वगैरह की पिक्चर हो रही है। एंट्रीज मतलब एंट्रीज पास हो जानी चाहिए, कोई भी स्किप नहीं होनी चाहिए, फिर जनरल लेजर बनेगा जनरल, और इन सारी इंफॉर्मेशन से एफएस बनेगा। तो एंट्रीज, एंट्रीज में देखना है कि एंट्रीज जो भी पास हुई उनकी सपोर्टिंग चेक करनी है। तो जो भी आपने एंट्रीज पास करी है ना उसकी एडिक्वेटली सपोर्टिंग है अपने पास, एडिक्वेटली सपोर्टिंग एविडेंसेस है आपके पास, कोई भी एंट्री स्किप नहीं हुई है, मतलब वो कोई भी एंट्रीज स्किप नहीं हुई है, ओमिट नहीं हुई है, ओमिट नहीं हुई। उस एंट्री जर्नल एंट्री के बाद जनरल लेजर अकाउंट्स बनता है, जनरल लेजर अकाउंट बनता है। तो अकाउंट्स जो बने जनरल लेजर अकाउंट्स वो उस एंट्री के हिसाब से बने जो एंट्री पास हुई, ठीक है, बहुत बेसिक चीज है। और उन सारी इंफॉर्मेशन से एफएस बनता है। तो बस यहाँ पे है कि इंफॉर्मेशन आप जो भी बता रहे हो वो क्लियर एंड अनएम्बिगुअस होनी चाहिए, क्लियर एंड अनएम्बिगुअस होनी चाहिए। I hope याद हो गया होगा। Objective of audit, objective SA 200, SA 200 बताता है Objective ऑडिट क्या होता है। एसए 200 अपन ने पढ़ा था डबल ओ आई ए, ये क्या पढ़ा था डबल ओ आई ए, और यहाँ पे और लंबा वो नाम होता है जो अपने बुक के स्टार्टिंग में दे रखा है, उइया कासा, overall objective of an independent auditor, ये क्या था double O I A, double O I A, double O I A, उइया उइया उइया, overall objective of independent auditor, overall objective of independent auditor. फिर कासा भी था, conduct an audit in according with SS, conduct an audit in according with SS. तो उइया कासा अपन ने पढ़ा हुआ है सर, इसका नाम अपन ने इसकी ट्रिक पढ़ी थी स्टार्टिंग वाली, उइया कासा, overall objective of independent auditor to conduct an audit in according with SS, to conduct an audit in according with SS, तो अपन ने ये पढ़ा था। तो Objective क्या होता है ऑडिटर का, to obtain a reasonable assurance, to obtain a reasonable assurance that FS is free from material misstatement. अपन को रीजनेबल अश्योरेंस लेना है कि एफएस जो है फाइनेंशियल स्टेटमेंट वो फ्री होना चाहिए किसी भी गलतियों से, मटेरियल गलतियों से। फ्री फ्रॉम एमएमएस मतलब material misstatement, whether is due to fraud और एरर, चाहे वो गलती फ्रॉड की वजह से हो चाहे एरर की वजह से, चाहे फ्रॉड की वजह से हो चाहे एरर की वजह से हो, ठीक है। अपन को अपन को ये बस रीजनेबल एश्योरेंस लेना है that FS is prepare in all material respect as per FRF, as per applicable FRF, ठीक है। सो ऑडिटर का Objective क्या है, कोई पूछेगा तो ऑडिटर का Objective है to obtain a reasonable assurance that FS is prepared as per, sorry, that FS is free from material misstatement whether due to fraud and error, and FS is prepared in all material respect. FS is prepared in all material respect as per applicable FRF. तो फर्स्ट Objective है। साथ में अपन ने देख लिया कि FS is free from material misstatement है, अपन ने देख लिया that FS is free from material misstatement है, तो रिपोर्ट इशू कर दो, तो रिपोर्ट इशू कर दो, रिपोर्ट इशू कर दो as per SS, report issue कर दो एज पर एसएस। अब इसकी अपन ने एनालिसिस मारी, एनालिसिस और ठीक है कुछ नहीं कि ये एक रीजनेबल एश्योरेंस है, 100% मतलब अब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं है। ऑडिटर जो ओपिनियन देगा वो गारंटी नहीं होती, मतलब एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं होता, ये केवल रीजनेबल एश्योरेंस होता है, मतलब higher level of assurance but not 100% assurance, ये देखा था अपन ने, ठीक है ना। Not a complete assurance, it's a higher level of assurance but not a complete assurance. Misstatement किसी से भी हो सकता है, चाहे फ्रॉड हो चाहे एरर हो, ठीक है ना, वो भी अपन ने पढ़ लिया था। चलो ये हो गया अपना। ये चाहता है कि एक एक इन्वेस्टर चाहता है कि ऑडिट के बिल्कुल उसकी पैसा लूज ही नहीं हो, कि उसने ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखा ना तो वो गारंटी चाहता है कि उसने जो पैसा इन्वेस्ट कराना बिल्कुल सही रहेगा। गारंटी होती है क्या? गारंटी होती नहीं ऑडिट, रीजनेबल एश्योरेंस है। Scope of audit, audit का स्कोप क्या होता है? देखो समझने पे ज्यादा जाएंगे नहीं, मतलब पहले मैं ट्रिक बताता हूं, याद करने पे जाते हैं फिर पढ़ लेंगे एक बार, याद करने पे आओ, पहले याद करने पे आओ। ऑडिट ऐसी करो कि तुमको इसमें क्या बोला, स्कोप क्या है, तुम ऑडिट में क्या क्या कवर करोगे। तो ऑडिट ऐसी करो कि सब कुछ कवर हो जाए, ऑडिट ऐसी करो कि सब कुछ कवर हो जाए, ऑल रिलेवेंट एस्पेक्ट। ऑडिट ऐसी करो कि सब कुछ कवर हो जाए, ऑल ऑडिट ऐसी करो कि सब कुछ कवर हो जाए, ऑल रिलेवेंट एस्पेक्ट, जितनी भी ऑल रिलेवेंट एस्पेक्ट है ना स्कोप के अंदर मैं सब ले लूंगा, सब सबको चेक करूंगा, ऑल रिलेवेंट एस्पेक्ट, जितने भी डिस्क्लोजर है एफएस के सब। तो ये क्या पूछ रहा है क्वेश्चन, ध्यान रखो उससे आंसर बनेगा। स्कोप क्या है, तुम ऑडिट में क्या क्या देखोगे? तो भाई ऑडिट ऐसी करो कि तुम सारे एस्पेक्ट कवर कर लो, to cover all the aspect. तुमसे ही तो पूछा कि स्कोप क्या क्या कवर करोगे, भाई मैं ऑल रिलेवेंट एस्पेक्ट, जितने भी रिलेवेंट एस्पेक्ट है ना सब कुछ कवर कर लूंगा, ऑल रिलेवेंट एस्पेक्ट में सब कुछ कवर कर लूंगा, including disclosure of FS, including disclosure of FS. कि कोई डिस्क्लोजर देना है ना एफएस में वो भी कवर कर लूंगा मैं। मैं ऑडिट ऐसी करो कि सारे रिलेवेंट एस्पेक्ट कवर कर लो, including disclosure of FS, including disclosure of FS, सब कुछ कवर कर लूंगा। डिस्क्लोजर में पर मैं देखूंगा, डिस्क्लोजर में मुझे क्या देखना है, डिस्क्लोजर में सारे रिलेवेंट एस्पेक्ट कवर कर रहा हूं, डिस्क्लोजर भी कवर कर रहा हूं। तो मैंने डिस्क्लोजर में देखना है, मैंने डिस्क्लोजर में देखना है कि डिस्क्लोजर रिलायबल तो है ना, डिस्क्लोजर रिलायबल तो है ना, मेरे को वो देखना है, मेरे को वो देखना है। यार मेरी पर जितनी कंपिटेंसी होगी, यार मुझे जितना आता है, मेरे को जितनी कंपिटेंसी होगी मैं उतना ही करूंगा, उससे ज्यादा तो मैं कर नहीं पाऊंगा, क्या ही कवर कर लूंगा मैं उससे ज्यादा, जितनी मेरी कंपिटेंसी उतना चेक कर सकता हूं, उससे ज्यादा मैं क्या ही कवर कर लूंगा, बेसिक सी चीजें। तो ऑडिट ऐसी करो कि जिसमें सारे ऑल रिलेवेंट एस्पेक्ट कवर हो जाए, इंक्लूडिंग डिस्क्लोजर, इंक्लूडिंग डिस्क्लोजर। तो मैं डिस्क्लोजर जब ले रहा हूं तो डिस्क्लोजर देखना पड़ेगा, डिस्क्लोजर रिलायबल है या नहीं, डिस्क्लोजर रिलायबल है या नहीं, ये देखना पड़ेगा, ठीक है ना। और ऑडिट ऐसी करो कि सारे रिलेवेंट एस्पेक्ट कवर हो जाए। डिस्क्लोजर में देख रहा हूं तो डिस्क्लोजर ऐसे करो कि डिस्क्लोजर में ये देखो कि डिस्क्लोजर रिलायबल है या नहीं। मेरी जितनी कंपिटेंसी होगी उतना मैं देख लूंगा, बाकी तो यार मैं कुछ नहीं कर सकता। तो ऑडिट ऐसी करो कि सारे कवर ऑल रिलेवेंट एस्पेक्ट हो जाए, including disclosure, including disclosure, disclosure भी कवर करना है मुझे। डिस्क्लोजर देखना है कि रिलायबल है या नहीं, रिलायबल है या नहीं, रिलायबल है नहीं। और जितनी मेरी कंपिटेंसी होगी उतना मैं देख लूंगा, बाकी मैं नहीं देख सकता, बाकी मैं नहीं देख सकता। ये देखो outside the scope of competency मैं नहीं देख सकता, ठीक है। ये पॉइंट याद हो गया अब तुमको। अब एक बार पढ़ लेते हैं कि वही ऑडिट में ऐसा करो कि सारा adequately cover all the aspect of FS, FS के जितने भी एस्पेक्ट है वो कवर कर लो। Proper disclosure of financial information, तुम ये भी ध्यान रखना कि मतलब सारा कि डिस्क्लोजर देखना है कि जितने भी डिस्क्लोजर देने हैं ना फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन के, प्रॉपरली सब कुछ डिस्क्लोज कर दिया है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर मैनेजमेंट ने, रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन प्रॉपरली डिस्क्लोज कर दी है, और ठीक है। और उसके बाद अब इसमें डिस्क्लोजर में क्या देखना है, डिस्क्लोजर में तुम ये भी देखना कि ना ये वाली चीज भी डिस्क्लोज करिए नहीं करिए, ये वाली चीज भी डिस्क्लोज करिए नहीं करिए। Judgment that management had made in FS for selection and uh, consist selection and consistent applicable accounting policy। जो अकाउंटिंग पॉलिसी के लिए कि मैनेजमेंट जजमेंट लगाती है कि कौन सी अकाउंटिंग पॉलिसी यूज लेनी है, फीफो मेथड लेना है, लिफो लेना है, डब्ल्यूडीवी से लगाना है, एसएलएम से लगाना है, डेप्रिसिएशन। तो जो भी मैनेजमेंट ने लिया है, कुछ जजमेंट लगाया होगा नहीं लगाने के लिए, तो वो भी डिस्क्लोज कर देना, वो भी डिस्क्लोज कर देना अकाउंटिंग पॉलिसी कौन सी लगानी है। प्लस एफएस जो प्रिपेयर हुआ है हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के बेसिस पे हुआ है, ये भी तुम बता देना, ये भी तुमको बता देना है। साथ में reliability and sufficiency of financial information, ये भी बता देना कि एफएस मैंने बोला था डिस्क्लोजर रिलायबल है या नहीं, वही वाला पॉइंट है। तो रिलायबल एंड सफिशिएंसी, जो भी आपने इंफॉर्मेशन डाली है ना फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, वो रिलायबल होनी चाहिए। जो भी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन ली है ना आपने, वो रिलायबल होनी चाहिए। Information content in the underlying accounting record and source of data should be reliable, कि जो भी आपने जिस भी इंफॉर्मेशन से आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया है वो रिलायबल होना चाहिए। जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह बना रहे हो, जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाया है, आपका जो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर था वो डाटा जो भी जनरेट हुआ वो रिलायबल होना चाहिए, जो बेस डाटा था, जो बेस डाटा था, ओरिजिनल डाटा था, ठीक है ना। So assess the reliability of sufficiency of information underlying data. कैसे देखना, आपको देखना है कि जो internal control and accounting system था, टेली या जो भी था एसएपी, वो अच्छा इंटरनल कंट्रोल अकाउंटिंग सिस्टम अच्छा है, उसमें थोड़ा बहुत टेस्ट और इंक्वायरी मार लो, थोड़ा वेरिफिकेशन प्रोसेसर डाल देना, ठीक है। अब साथ में जितनी मेरी कंपिटेंसी थी उतना मैं कर लूंगा, उसके आउट ऑफ स्कोप नहीं करूंगा। नॉट इंक्लूडेड इन ऑडिट, जो मेरे कंपिटेंसी के बाहर है, जो मैं नहीं कर सकता, जिसके लिए मुझे टेक्निकल एक्सपर्ट की जरूरत पड़ेगी, मैं उनको बुलाऊंगा, जैसे इंजीनियर वगैरह को कहीं पे असेट की फिजिकल कंडीशन देखनी है, ऑथेंटिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स या फिर इन्वेस्टिगेशन करना है कि मैं डॉक्यूमेंट मुझे चेक करने की फर्जी डॉक्यूमेंट है असली, मुझे कैसे आएगा, तो कोई एक्सपर्ट आके बताएगा ये मैं कैसे चेक कर सकता हूँ, साइन हुआ हुआ मेरे हिसाब से तो असली होगा। इन्वेस्टिगेशन नहीं है, ये ऑडिट है, अपन ने पढ़ा था कि ऑडिट अलग होती है, इन्वेस्टिगेशन अलग होता है। इन्वेस्टिगेशन के अंदर अपन आप अगर उसने डाटा नहीं दिया तो पुलिस को बुला के जेल भिजवा देंगे अपन उसको, तो इन्वेस्टिगेशन में डाटा अपन छीन के ले सकते हैं, ऑडिट में ये नहीं कर सकते। इन्वेस्टिगेशन जनरली फ्रॉड हो जाता है या फ्रॉड के जब सस्पिशन होता है तब होता है। यहाँ पे ये देखो, जब जनरली फ्रॉड होता है तब होता है इसके अंदर। इसमें अपन को क्रिटिकल एग्जामिनेशन करना है अकाउंट्स का फॉर स्पेसिफिक पर्पस, कोई पर्पस होता है, कोई पर्पस होता है, फ्रॉड हो गया है या कोई एक स्पेसिफिक बैंक लोन दे रहा है तो चेक करके आओ, इन्वेस्टिगेट करके आओ कंपनी सही है या नहीं।
उस टाइप में होता है ये इन्वेस्टिगेशन। ये तो अपने पढ़ा हुआ obtain a reasonable assurance that FS is free from hotel misstatement, ठीक है ना। तो इसका ऑडिट का इसको बहुत जनरल और ब्रॉड होता है, सब कुछ चेक करो, पर इन्वेस्टिगेशन फिक्स होती है कि जिस चीज में आप फ्रॉड टाइप कुछ ऐसा लग रहा है उधर ही घुसे रहो, उधर स्पेसिफिक नहीं रहो, घुसे रहो, ठीक है सर। तो हमने ये भी हो गया कि स्कोप ऑफ ऑडिट क्या होता है sir, all relevant aspect cover करने हैं, डिस्क्लोजर भी कवर करना है, डिस्क्लोजर रिलायबल होना चाहिए, डिस्क्लोजर रिलायबल होना चाहिए, जितनी मेरी कंपिटेंसी उतना मैं करूंगा, उतनी मेरी कंपिटेंसी। तो डिस्क्लोजर के अंदर अपन ने देखा था कि डिस्क्लोजर सारे रिलेवेंट रिलायबल सारे कवर होने, होने चाहिए, रिलेवेंट रिलायबल होने चाहिए। तो साथ में डिस्क्लोजर अपन ने देखा था ना, डिस्क्लोजर में अपन को ये बताना है कि भाई साहब मैनेजमेंट ने जो भी अकाउंटिंग पॉलिसी ली है, मैनेजमेंट ने जो जजमेंट लगाया अकाउंटिंग पॉलिसी के लिए, वो डिस्क्लोज कर दिया, वो डिस्क्लोज कर दिया, साथ में एफएस हिस्टोरिकल एफएस के हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के हिसाब से बनाया, वो भी डिस्क्लोज कर दिया। ये बोला है कि इंश्योरेंस की इंश्योरेंस के अंदर कहीं पे फ्रॉड हो रहा है कि इंश्योरेंस के अंदर जो जनरली ना बता रहे कि असली में लॉस हुआ ही नहीं, असली में लॉस हुआ ही नहीं, तो भी लोग बाग क्लेम कर रहे हैं, असली में तो भी लोग बाग क्लेम कर रहे हैं, फर्जी क्लेम उठा रहे हैं, तो यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन होगा, ऑडिट नहीं होगी। ऑडिट मैंडेटरी होती है, वॉलंटरी होती है भाई, जनरली अपने अपने हिसाब से डिपेंड करता है। सारी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के लिए मैंडेटरी नहीं होती, मैं आपको इस क्लासेस में बता चुका हूं आपको, जैसे प्रोपराइटर है, पार्टनरशिप है, उनके अंदर जनरली मैंडेटरी नहीं होती, तो वो वॉलंटरी करा लेते हैं। तो दोनों केस होते हैं, ऑडिट के दोनों केस होते हैं। जो ऑडिट अंडर लॉ रिक्वायर होती है, कंपनीज एक्ट का कंपनी लगता है, बैंकिंग कंपनी का SBI act, banking corporation act वगैरह लगते हैं, वो अलग लगते हैं, या कोई स्पेसिफिक एक्ट एलआईसी एक्ट हो गया, टैक्स ऑडिट एक्ट हो गया, उसमें लगते हैं। वॉलंटरी जैसे प्रोपराइटर एंटिटी हो गई जिनकी कोई बेसिक रिक्वायरमेंट नहीं होती, लीगल रिक्वायरमेंट नहीं होती, पर वो इंटरनली रूल बना लेते हैं कि यार हमको ऑडिट करानी है, हमको ऑडिट करानी है, ठीक है ना। या फिर कभी कभार गवर्नमेंट बोल देती है कि तुमको अगर कोई ग्रांट चाहिए, लोन चाहिए तो ऑडिट करा लो, बाकी वो वॉलंटरी कराना चाहो तो कराओ वरना मत कराओ, लॉ के हिसाब से कंपलसरी है उस केस के अंदर। ऑडिटर कौन अपॉइंट करेगा सही, जनरली जो कंपनी का मालिक होता है वही अपॉइंट करता है, बाकी किसी किसी केस में गवर्नमेंट थोप देती है, किसी किसी केस में गवर्नमेंट थोप देती है कि तुम इधर उनके ऑडिट करके आओ। जैसे कंपनी है, कंपनी के अंदर क्या होता है, मालिक कौन होते हैं, शेयर होल्डर होते हैं, तो एजीएम में वो अपॉइंट करेंगे, मेंबर शेयर होल्डर एजीएम के अंदर। गवर्नमेंट कंपनी में अपने पढ़ा हुआ है सीएनडीजी अपॉइंट करता है, फर्म के अंदर पार्टनर्स होंगे, लॉ एंड रेगुलेशन के हिसाब से कभी कभार गवर्नमेंट अथॉरिटी डाल देती है। रिपोर्ट किसको सबमिट करनी होती है, जनरली जो अपन को अपॉइंट करता है उसी को करनी पड़ती है, to the person who is making the appointment, written में होनी चाहिए रिपोर्ट। ऑडिट के एडवांटेज क्या होते हैं सर, इसकी भी ट्रिक पहले अपन ट्रिक से ही चलेंगे, याद करते हैं। ट्रिक वाला देखो कि एडवांटेज ऐसा है कि भाई मैं मेरी मेरी कंपनी है, मैं शेयर होल्डर हूं एक तरीके से, तो भाई मुझे खुद को फायदा होगा, मैं अगर ऑडिट कराऊंगा तो एडवांटेज क्या क्या है पूछ रहा है, बोला भाई सबको फायदा होगा, सबको ओवरऑल सबको फायदा होगा, मुझे खुद को फायदा होगा, मेरी कंपनी है, मेरे को पता पड़ेगा मेरी कंपनी के इंटरनल कंट्रोल कहां पे वीक है, तो मैं उसको सही करूंगा, तो मैं उसको सही करूंगा, तो मुझे खुद को फायदा होगा। ऑडिटर मेरे इंटरनल कंट्रोल वगैरह चेक करेगा तो मुझे खुद को फायदा होगा, वो बताएगा आपकी वीकनेस ही है, आपके इंटरनल कंट्रोल में वीकनेस यहाँ पे, तो मुझे खुद को फायदा होगा। क्योंकि कैसे फायदा होगा कि वो बताएगा कि आपके इंटरनल कंट्रोल यहाँ पे वीकनेस है, आपके इंटरनल कंट्रोल में यहाँ पे वीकनेस है, मुझे खुद को फायदा होगा। वो बताएगा कि आपके इंटरनल कंट्रोल में यहाँ पे वीकनेस है, आपके इंटरनल कंट्रोल में यहाँ पे वीकनेस है। मेरे एम्प्लॉय को फायदा होगा, गवर्नमेंट को फायदा होगा, बैंकर को फायदा होगा, सबको फायदा होगा। मेरे तो मेरे को फायदा हुआ, कैसे फायदा हुआ वो मुझे बताएगा, मुझे बताएगा कि सर आपके इंटरनल कंट्रोल इस आपके ऐसे ऐसे वीक है, आपके एम्प्लॉय फ्रॉड कर जाएंगे, आप डूब जाओगे। तो वो मेरे इंटरनल कंट्रोल की वीकनेस निकाल के मुझे बताएगा, तो मेरे खुद को मेरे को खुद को फायदा होगा, मेरे को खुद को फायदा होगा कि वो बताएगा कि मेरे इंटरनल कंट्रोल में कहाँ कहाँ गड़बड़ी है, तो वीकनेस में उस हिसाब से पता कर लूंगा, वीकनेस उस हिसाब से वो मुझे बताएगा तो मुझे वीकनेस से पता पड़ेगा, ठीक है ना। तो मुझे फायदा हुआ, मेरे एम्प्लॉय को फायदा होगा, गवर्नमेंट को फायदा होगा, बैंकर को फायदा होगा। Employee government banker, employee government lender, employee government lender, employee government lender, employee government lender, सबको फायदा होगा। मुझे फायदा होगा, मुझे फायदा होगा। सबसे पहले तो शेयर होल्डर, शेयर होल्डर को मुझे फायदा होगा क्योंकि मैं डे टू डे इन्वॉल्व नहीं हूं डेली ऑपरेशन में, तो मुझे बताएगा कंट्रोल में कहां पे वीकनेस है, मुझे बताएगा वो कंट्रोल में कहां पर वीकनेस है, existence and operation of various control, क्योंकि मैं कहां कहां पे डेफिशिएंसी है। देखो एग्जिस्टेंस एंड वेरियस कंट्रोल क्या है यहाँ पे डेफिशिएंसी आया डेफिशिएंसी, तो मुझे खुद को फायदा हुआ, मुझे खुद को फायदा हुआ, क्या हुआ, मुझे खुद को फायदा हुआ, शेयर होल्डर था मैं, मुझे खुद को फायदा हुआ, साथ में एम्प्लॉय को, गवर्नमेंट को, लेंडर को, सबको फायदा होगा। एम्प्लॉय को फायदा होगा, मोरल चेक लग जाएगा उसके ऊपर, फ्रॉड नहीं करेगा। गवर्नमेंट को फायदा होगा, गवर्नमेंट को पता पड़ेगा टैक्स लाइबिलिटी कितनी है इस कंपनी की, ठीक है ना। लेंडर बैंकर को फायदा होगा, उनको पता पड़ेगा इस बंदे को लोन देना भी है या नहीं देना, ठीक है। तो मुझे खुद को फायदा हुआ, गवर्नमेंट को फायदा हुआ, एम्प्लॉय को फायदा हुआ, लेंडर को फायदा हुआ, सबको हुआ। ऑडिट से फ्रॉड और एरर दोनों पता पड़ जाते हैं, ठीक है ना। और एक ये पॉइंट पढ़ना हो तो पढ़ लो ना, सारे थोड़े ना याद करने होते हैं, चार पांच याद करने होते हैं मैक्सिमम, ठीक है ना। बाकी पढ़ लो, हाई क्वालिटी इंफॉर्मेशन मिलती है, इससे कॉन्फिडेंस होता है यूजर का, ठीक है। इनहेरेंट लिमिटेशन क्या होती है ऑडिट की? ऐसे 200 बोलता है, ऐसे 200 बोलता है, ऐसे 200 बोलता है, क्योंकि इनहेरेंट लिमिटेशन है। ऑडिटर केवल रीजनेबल एश्योरेंस दे पाएगा, रीजनेबल एश्योरेंस, क्योंकि वो फाइनल एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं दे पाता। जो ऑडिट एविडेंस भी होते हैं ना, एविडेंस भी परसुएसिव होते हैं नेचर में, कंक्लूसिव नहीं होते। जो एविडेंस होते हैं ना वो परसुएसिव होते हैं रेदर देन कंक्लूसिव। मतलब वो है कि वो परसुएड कर रहे हैं, फाइनल कंक्लूजन नहीं देंगे। मतलब एक तरह का आपका ध्यान थोड़ा उधर डाल रहे हैं, उस जगह फोर्स कर रहे हैं, कंक्लूजन नहीं दे, वही रीजनेबल एश्योरेंस है बस। ओवरऑल ये उधर ही चल रहे हैं अपन कुल मिला के, ठीक है ना। तो इनहेरेंट लिमिटेशन अपन ने एक तरह से पढ़ा था, ऑडिटर की गलती, असली में गलती नहीं होती, याद कराने के लिए बोला था मैंने। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। ऑडिटर की गलती मतलब ऑडिटर की प्रोसेसर। मैनेजमेंट की चालाकी मतलब फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, फाइनेंशियल रिपोर्ट, जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाता है मैनेजमेंट को चालाकी करता है। मैनेजमेंट टाइम टू टाइम कुछ जजमेंट लगाता है, एस्टिमेट लगाता है, वो हो सकता है फ्यूचर में वो सब कुछ ना हो, मैं फ्यूचर तो देख नहीं सकता, जो उसने जजमेंट लगाया वो सब कुछ गलत हो सकता है, जजमेंट एस्टिमेट, ठीक है ना। तो ये मैनेजमेंट की चालाकी कि मैनेजमेंट जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाता है तो जजमेंट लगाता है, मैनेजमेंट की चालाकी, वो सब्जेक्टिव और अनसर्टेन होते हैं, वो अनसर्टेन होते हैं, ठीक है।
तो मैनेजमेंट की, ये मैनेजमेंट की चालाकी हो गई, ये मैनेजमेंट की चालाकी हो गई कि वो मैनेजमेंट को जजमेंट लगाता है जो अनसर्टेन होते हैं, फ्यूचर में शायद ना हो पाए, ठीक है ना, इसलिए मैं कभी भी एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं ले पाऊंगा, एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं ले पाऊंगा। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। तो मैनेजमेंट की चालाकी अब ऑडिटर की गलती पड़ती है, ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, कॉस्ट बेनिफिट फ्यूचर। ऑडिटर की गलती नहीं हुई असली में, बस कुल मिला के ऑडिटर जो अपने प्रोसेसर लगाता है ना वो कुल लिमिटेड रखने पड़ते हैं। ऑडिट है, सैंपल चेकिंग ही होगी, हंड्रेड परसेंट चेकिंग नहीं हो सकती। फ्रॉड में डिटेक्ट नहीं कर सकता अगर वो मुझे डाटा, फ्रॉड जो होता है फ्रॉड ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है, मैं फ्रॉड डिटेक्ट नहीं कर सकता। वो मुझे डाटा नहीं देगा तो मैं इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रहा, अगर मुझे डाटा नहीं देगा तो मैं गलती ढूंढूंगा कैसे, गलती से ढूंढूंगा भी कैसे। तो मेरे पे प्रैक्टिकल लिमिटेशन है कि मैं 100% ट्रांजैक्शन चेक नहीं कर सकता हूं, 100% ट्रांजैक्शन नहीं चेक कर सकता हूं। मेरे पे लीगल लिमिटेशन है कि अगर मुझे डाटा नहीं देगा मैनेजमेंट और कोई मुझे डाटा नहीं देगा, मैं उनको फोर्स नहीं कर सकता हूं डाटा देने के लिए। फ्रॉड सोफिस्टिकेटेड होता है, इस एरर से ज्यादा, मतलब फ्रॉड आपस में लोग बाग मिलके, मैनेजमेंट, एम्प्लॉय, बाहर वाला वगैरह सब कुछ कोल्यूड करके आपस में मिलकर फ्रॉड कर सकते हैं फ्रॉड, तो मैं शायद फ्रॉड ना ढूंढ पाऊं। साथ में रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन में सही से चेक ना कर पाऊं, वो मुझे बताया नहीं रिलेटेड पार्टी असली में भी है, रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप और ट्रांजेक्शन। तो इसके अंदर क्या हुआ, प्रैक्टिकल लिमिटेशन, लीगल लिमिटेशन की भाई साहब मैं 100% टेस्टिंग नहीं कर सकता, मुझे सैंपल टेस्टिंग करनी पड़ेगी। लीगल लिमिटेशन लग जाती है मेरे ऊपर कि अगर वो मुझे डाटा नहीं देगा तो मैं उसे डाटा जबरदस्ती छीन नहीं सकता हूं। साथ में फ्रॉड सोफिस्टिकेटेड होता है, फ्रॉड सोफिस्टिकेटेड होता है। फ्रॉड क्या होता है सर? सोफिस्टिकेटेड होता है, वो गलती से ना मिले अपन को, ना मिले, मैनेजमेंट खुद भी इन्वॉल्व हो सकता है। फ्रॉड डॉक्यूमेंट फेक अपन को दे दे, फेक डॉक्यूमेंट देके चेक करने के लिए बोलते हैं, या फिर कॉलिजन हो जाए, एम्प्लॉय एक एम्प्लॉय दूसरे बाहर वाले लोगों के साथ मिल जाए और कॉलिजन कर ले, या फिर एक एम्प्लॉय डिपार्टमेंट का दूसरे एम्प्लॉय के साथ मिल जाए, कुछ भी हो सकता है। रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप और ट्रांजेक्शन। ऑडिटर की गलती, मैनेजमेंट की चालाकी, cost benefit future, cost benefit future, cost benefit वो ये कि कभी कभार ऐसा होता है कि ऑडिट में आप जो होता है ना कि मैनेजमेंट या ऑडिटर खुद सोचता है कि मेरी कॉस्ट ज्यादा लग रही है इतना तो बेनिफिट ही नहीं निकल रहा, मेरी कॉस्ट ज्यादा लग रही है इतना तो बेनिफिट ही नहीं निकल रहा, तो वो यहाँ पे फंस जाता है, तो वो इसलिए ज्यादा ध्यान नहीं देते ऑडिट कराते वक्त, ठीक है ना, कि हाँ भाई जितना पैसा मिला उतना चेकिंग कर लो overall. Timely timeliness of FR, timeliness of FR मतलब होता है कि जो भी रिलेवेंट होती है, रिलेवेंस होता है ना फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का, कि जितना धीरे धीरे आपका टाइम पीरियड बीतता जाएगा तो पुरानी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन कंपेरेटिवली का उनका उनका जो रुतबा है, मतलब उनका जो यूजफुलनेस है, रिलेवेंस है, वो गिरते जाएगा। जैसे जैसे टाइम निकलता जा रहा है, पास्ट पीरियड का जो डाटा था ना वो ज्यादा काम का नहीं रहा, वो चीजें बदल गई है, चीजें बदल गई है, तो उनका रिलेवेंस कम होता जाएगा। तो relevanceness of information thereby value tend to diminish over the time. जो भी आपका रिलेवेंस है ना इंफॉर्मेशन का, वो उनकी वैल्यू डिमिनिश होती जाएगी, टाइम टू टाइम डिमिनिश होती जाएगी, कि बस उनकी ज्यादा रिलेवेंट नहीं है वो चीज अपने लिए। ऑडिटर की गलती मैनेजमेंट मैनेजमेंट की चालाकी, ऑडिटर की गलती मैनेजमेंट की चालाकी, cost benefit and future. Future अपन बीइंग एन ऑडिटर फ्यूचर अपन प्रिडिक्ट नहीं कर पाएंगे कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, असली में कंपनी गोइंग कंसर्न जिंदा रहने वाली नहीं रहने वाली, हो सकता है फ्यूचर में कंपनी बंद हो जाए, अपन नहीं प्रिडिक्ट कर पाएंगे बहुत चीजें फ्यूचर की। तो बीइंग एन ऑडिटर मैं ये चीज नहीं चेक कर पाऊंगा, फ्यूचर इवेंट वगैरह गोइंग कंसर्न वगैरह मैं चेक नहीं कर सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। और एक इन्वेस्टिगेशन, ऑडिटर कोई ऑफिशियल इन्वेस्टिगेशन नहीं है वो ऑडिट, ठीक है।
ये देखो परचेज, जो परचेज वाला था ना, परचेज मैनेजर, उसने कॉल्यूड कर लिया, कॉल्यूजन कर लिया कुछ बाहर वाले डीलर के साथ कमीशन वगैरह खाने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए, फेक परचेज इनवॉइस वगैरह लेने के लिए। तो वो ये एक लिमिटेशन होते हैं इंटरनल कंट्रोल के और ऑडिट के, तो वो उन्होंने कॉल्यूजन कर लिया आपस के अंदर। ये टाइम बेनिफिट वाला, टाइम बेनिफिट कॉस्ट वाला, कि रिलेवेंस होती है इन्फॉर्मेशन की, वो गिरती जाती है टाइम टू टाइम, वो एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। रिलेशनशिप क्या होती है सर? बाकी बाकी चीजों से भी होती है ना, ऑडिट रिलेशनशिप अपन ने पढ़ा था, बाकी डिसिप्लिन से भी। ऑडिट, अगर आपको ऑडिट करनी है तो आपको अकाउंटेंसी आनी चाहिए, आपको अकाउंटेंसी आनी चाहिए, आपको अकाउंटिंग ही नहीं आती है, आपको जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की ऑडिट कर रहे हो आपको अकाउंटिंग ही नहीं आती, आपके खाक ऑडिट कर लोगे तो आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट को रिव्यू करना आना चाहिए, जनरल एक्सेप्टेड प्रिंसिपल जो होते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स वो आने चाहिए, लो आने चाहिए आपको कि कौन कौन सी एंटिटी पे कौन कौन से कंपनी एक्ट लगता है, इनकम टैक्स एक्ट लगता है, जीएसटी लगता है, तो वो आना चाहिए आपको। इकोनॉमिक्स आनी चाहिए क्योंकि एंटिटी जो होती है ओवरऑल इकोनॉमी में ही तो ऑपरेट कर रही है। बिहेवियरल साइंस, आपको ह्यूमन को समझना आना चाहिए, ह्यूमन आपको झूठ बोल रहा है सच बोल रहा है, उससे डाटा कैसे निकलाना है ऑडिट के लिए, ये आना चाहिए। ह्यूमन बिहेवियर आपको आना चाहिए फाइनेंशियल ऑडिटर को, क्योंकि पीपल के साथ इंटरेक्ट करना होता है। आपको स्टेटिस्टिक्स मैथमेटिक्स आनी चाहिए क्योंकि आपको स्टेटिस्टिकल सैंपलिंग करनी होती है, मैथमेटिक्स फॉर वेरिफिकेशन, ये सब आपको करना होता है। डाटा प्रोसेसिंग जो होती है ना, आपका जो कंप्यूटर वगैरह होते हैं, कंप्यूटर वगैरह चलाना आना चाहिए, ईडीपी प्रोसेसिंग जिसको बोलते हैं अपन, एंटरप्राइज डेवलपमेंट प्रोग्राम, ऑडिटिंग वगैरह आपको आनी चाहिए कि डाटा कैसे बनेगा, कंप्यूटर वगैरह की पूरी हेल्प से आप डाटा कैसे निकाल सकते हो, वो सब आपको आना चाहिए। सिस्टम की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए आपको, it should have a good knowledge of component, general capability of system. Financial management आपको आना चाहिए, पढ़ा हुआ है ना, आपको आता है ना, आपके सब्जेक्ट है पूरी की पूरी आता है आपको। Working capital management, fund flow, ratio analysis आना चाहिए। ऑडिटिंग एंड प्रोडक्शन, क्लाइंट का प्रोडक्शन पूरा समझ में आना चाहिए कि क्लाइंट का धंधा कैसे, मार्केटिंग कैसे होती है, प्रोडक्शन कैसे होता है, वो सब आना चाहिए ऑडिट करने के लिए। इंगेजमेंट क्या होता है सर? इंगेजमेंट कुछ नहीं, किसी भी काम को करने के लिए एक पूरा अरेंजमेंट, जैसे ऑडिट का एक इंगेजमेंट हो गया, रिव्यू एक इंगेजमेंट हो गया, तो it's an arrangement to do something, it's arrangement to do something. अब एक ऑडिट का भी एक इंगेजमेंट है, कुल मिला के आपको ऑडिट करानी है किसी की, तो ऑडिट इंगेजमेंट हो गया, ठीक है, चलो छोड़ो। तो अब मैंने आपको बताया था कि इंगेजमेंट स्टैंडर्ड कितने प्रकार के होते हैं, कितने टाइप के होते हैं, तो मैंने आपको उसके लिए बताया कि being an CA chartered accountant, आप एक हमेशा बाइफरकेट करके चलो कि आप अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट हो आप दो तरह की सर्विस दे सकते हो। एक तो होता है नॉन अश्योरेंस सर्विस, जैसे कोई आया income tax return, GST return वगैरह भरा के चले गया, उसने जो डाटा दिया वो अपन ने उसके हिसाब से इनकम टैक्स अथॉरिटी को फाइल कर दिया, या टैक्स की कंसल्टेंसी दे दी, जहां पे अपन कोई अश्योरेंस नहीं कर रहे, अपन कहीं साइन वाइन करके अश्योर नहीं कर रहे, कहीं पे भी अपन कोई प्रोवाइड अश्योरेंस नहीं कर रहे कि भाई मैंने सब कुछ चेक करा है, ये सही है गलत है, अपन अश्योरेंस नहीं, तूने जो पूछा मैंने तेरे को नॉर्मली बता दिया, या फिर तूने कुछ एडवाइस मांगी तो मेरे हिसाब से ऐसा कर दे, या फिर तूने जो डाटा दिया उस हिसाब से मैंने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर दिया, कहीं मैंने साइन वाइन करके कुछ अश्योर नहीं करा किसी को, बेसिक पॉइंट है ना, तो वो नॉन अश्योरेंस सर्विस। तो नॉन अश्योरेंस सर्विस पे लगता है स्टैंडर्ड और related service, S R S, S R S. Assurance एक दूसरी सर्विस होती है अश्योरेंस एंगेजमेंट, अपन किसी को अश्योरेंस देते हैं, अपन किसी को अश्योरेंस देते हैं कहीं पे साइन वाइन करके, चार्टर्ड अकाउंटेंट कहीं पे साइन करके बता रहा है कि ये सब कुछ सही है, हमने चेक करा है या सब कुछ गलत है, हम अश्योर कर रहे हैं, हम किसी को अश्योर कर रहे हैं अपन किसी को।
तो अब आप अश्योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे कर रहे हो नॉन फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे। अगर नॉन फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे कर रहे हो तो स्टैंडर्ड ऑन अश्योरेंस एंगेजमेंट लगेगा। ऐसे ही फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे कर रहे हो तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में भी अश्योरेंस के दो पार्ट होंगे, आप ऑडिट कर रहे हो रिव्यू कर रहे हो, आप ऑडिट कर रहे हो या रिव्यू कर रहे हो। ऑडिट कर रहे हो तो स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग लगेंगे जिसपे रीजनेबल अश्योरेंस होता है। रिलेटेड स्टैंडर्ड ऑन रिव्यू एंगेजमेंट लगेंगे रिव्यू पे जिसपे लिमिटेड अश्योरेंस होता है। तो ये स्टैंडर्ड रिव्यू एंगेजमेंट लगेंगे। तो एंगेजमेंट स्टैंडर्ड कितने प्रकार के होते हैं सर, कितने प्रकार के होते हैं? एक तो अपने पढ़ लिया एसएस, ये एसएस और रिव्यू जो होते हैं ना ये हमेशा हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के होते हैं। किसके होते हैं? हिस्टोरिकल फाइनेंशियल, जो अपनी ऑलरेडी हिस्ट्री हो चुकी है, जो चीज कोई चीज पहले बीत चुकी है, मतलब पिछला साल निकल गया, ऑडिट अपन इस साल कर रहे हैं, तो मतलब कोई डाटा पहले हो चुका है असली में, हिस्टोरिकल डाटा पे अपन करते हैं, हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन की ऑडिट करते हैं। इस पर रीजनेबल अश्योरेंस मिलता है, इसमें लिमिटेड अश्योरेंस मिलता है, इसमें लिमिटेड अश्योरेंस मिलता है हिस्टोरिकल फाइनेंशियल, ठीक है ना। ये डिटेल में चेकिंग होती है, इसकी कंपेरेटिवली लोअर लोअर प्रोसेसर होते हैं, लोअर देन रीजनेबल अश्योरेंस मतलब लिमिटेड अश्योरेंस। इस पर कुछ कम प्रोसेसर होते हैं, जैसे एनालिटिकल प्रोसेसर हो गया, इंक्वायरी हो गया, इस पे जनरली ये परफॉर्म करते हैं, ठीक है ना। इसमें भी साई तो लेते ही लेते हैं, साई तो इसमें भी लेना है, इसमें भी साई लेना ही है। तो ये इंडिपेंडेंट ऑडिटर इसमें चेक करता है हाई क्वालिटी बेंचमार्क लगा के। अब एसएस के तुमको नाम आते हैं, एसएस के नाम चेप देना थोड़े बहुत, ठीक है ना। इसके अंदर इसके क्या होते हैं सर, अब जैसे इसके अंदर एग्जांपल की दो हो गए, standard review engagement, standard ऐसे two hundred two four double zero and two four one zero, two four double zero and two four one zero, two four double zero and two four one zero. इसके अंदर review of historical financial statement, जो हिस्टोरिकल फाइनेंशियल स्टेटमेंट पूरा है उसका रिव्यू करना, और एक interim financial information, interim financial information कि जो ना हाफ ईयरली पीरियड के लिए बना है, क्वार्टरली पीरियड के लिए, इंट्रीम पूरा साल भर का नहीं, इंट्रीम कुछ टुकड़ा है उसका आपको रिव्यू करना है। तो two four double zero two four one zero. ऐसे स्टैंडर्ड ऑन अश्योरेंस एंगेजमेंट जो अपन ने पढ़ा है ऊपर ही ऊपर कि other than FS, other than FS पे अपन कुछ लगा रहे हैं तो ठीक है ना, other than historical financial information पे आपको अश्योरेंस दे रहे हो तो ठीक है ना। अब इसके अंदर से एग्जांपल क्या हो गया, एग्जांपल हो गया प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, ऐसे ही three four double zero future का कोई फ्यूचर का कोई प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन बजट वगैरह है वो अपन चेक कर रहा है ऑडिटर। थ्री फोर जीरो टू अपन कंट्रोल पे, अपन किसी के कंट्रोल पे गारंटी दे रहे हैं, गारंटी नहीं मतलब अश्योरेंस दे रहे हैं कंट्रोल्स पे। कंट्रोल कोई फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन होता है क्या? नहीं, वो तो इंटरनल कंट्रोल है, ठीक है ना। Three four three four two zero हो तो भाई एक बार पढ़ लो, अब इसको समझाने तो कर जाऊँ। प्रोफॉर्मा फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो प्रोस्पेक्टस में होता है, जब आपको शेयर वगैरह इशू करने होते हैं तो कुछ प्रोस्पेक्टस में इंफॉर्मेशन लिखनी होती है कंपनी की, तो ऑडिटर वो चेक करेगा कि जो प्रोस्पेक्टस इशू कर, इस प्रोस्पेक्टस इशू करा है उसमें जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन लिखी है वो सही है या नहीं, वो हो गया। वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट थोड़ी ना है, वो तो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो प्रोस्पेक्टस में, ठीक है ना। तो ये ऐसे ही हो गया। S R S standard on related service, जो अदर देन, जो अदर देन आपको अश्योरेंस सर्विस हो गया, मतलब नॉन अश्योरेंस सर्विसेज वो उसमें लग रहा है। जैसे कभी आपको एग्रीड अपॉन प्रोसीजर करना है कि आपको अश्योरेंस नहीं कर रहे, उसने बोला कि बस ये तू ऐसा ऐसा प्रोसीजर परफॉर्म कर दे मेरे लिए, तू मेरे को फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना नहीं आता, तू फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना के दे दे, मेरे को बनाना नहीं आता है।
तो ये हो गया S R S four four one zero compilation engagement, किस चीज को कंपाइल करना, पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बनाना। एस एस फोर डबल जीरो की उसने मुझे बोला कि ये ये प्रोसेसर लगा दे, कि अकाउंट रिसीवेबल पे ये ये प्रोसेसर लगा दे कि अकाउंट रिसीवेबल का बैलेंस मैच कर दे कि क्या इसका मैच हो रहा है, क्या इससे मैच हो रहा है, क्या इससे मैच हो रहा है। तो मैंने कोई अश्योरेंस नहीं दे रहा, तूने जो बोला वो प्रोसेसर लगा दिया मैंने, एग्रीड अपॉन प्रोसेसर, ठीक है ना। इस पर कोई भी ओपिनियन, कोई भी एश्योरेंस मैं नहीं देता हूं। और अब जो एसक्यूसी होता है वो सब पे लगता है, इन सबको मिला के क्या कहते हैं जो ऊपर पड़े S I, S R E, S R S वगैरह सब कुछ, ये सब बोलते हैं इंगेजमेंट स्टैंडर्ड। क्या बोलते हैं? Engagement standard. तो इंगेजमेंट स्टैंडर्ड सारे हो ना, सब पे एसक्यूसी लगता है, सब पे एसक्यूसी लगता है, स्टैंडर्ड ऑन क्वालिटी कंट्रोल, क्योंकि एसक्यूसी पूरे फर्म पे लगता है, एसक्यूसी पूरे फर्म पे लगता है, एसक्यूसी पूरे फर्म पे लगता है, apply to the all service covered by the engagement standard, सारे इंगेजमेंट स्टैंडर्ड पे लगता है। एसक्यूसी वन अपन पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर के अंदर। तो S A S R E S I सब कुछ इनको बोलते हैं इंगेजमेंट स्टैंडर्ड। ऑडिट क्या होता है? रीजनेबल एश्योरेंस होता है जिसमें अपन को रिस्क एक्सेप्टेबली लो लेवल पे लाना है। रिव्यू क्या होता है कि लिमिटेड एश्योरेंस, ये होता है रीजनेबल। ऑडिट क्या होता है? रीजनेबल, ये होता है लिमिटेड एश्योरेंस। इसमें अपन रिस्क लाते हैं एक्सेप्टेबली लो लेवल पे, एक्सेप्टेबली लो लेवल पे ये लाते हैं अपन risk to a level that is acceptable. अब इतने डीप में नहीं जाऊंगा, अब अपन ने फ्री फास्ट कुछ पढ़ा है, डीप में जाना तो चले जाओ। वहां पे risk to an acceptably low level और यहाँ पे risk to the level that is acceptable. Wording पे ध्यान देना। हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो पहले हो चुका है, ऑडिट एंड रिव्यूज का करते हैं। प्रोस्पेक्टिव फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो फ्यूचर के अपन बनाते हैं, फ्यूचर में कोई डाटा कुछ अजम्पशन लेके बनाते हैं कि हमारी सेल आगे के पांच सालों में कितनी होने वाली है, उस हिसाब से पूरा का पूरा बनाओ कि एक्सपेंस लगभग इतने होंगे, सेल इतनी होगी, इतना ग्रांट मिल जाएगा, इतना लोन लेंगे, तो एक फ्यूचर का कोई फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन बनाना, तो फ्यूचर इवेंट के हिसाब से तो कुछ अजम्पशन लिए होते हैं अपन ने उसके अंदर फ्यूचर का बनाने के लिए कि इतनी सेल होगी हमारी, पाँच पाँच परसेंट से ग्रो होगी, वो वो अजम्पशन वगैरह ऑडिटर को जनरली देखने होते हैं। इस पर जनरली कोई ओपिनियन नहीं लगाते हैं। मॉडरेट लेवल ऑफ अश्योरेंस, इस पर मॉडरेट लेवल ऑफ अश्योरेंस लगता है। तो इसके अंदर लैंग्वेज क्या होती है, जब ऑडिटर चेक करता है तब nothing has come to our practitioner attention, कि हमारे अटेंशन में कुछ नहीं आया, मतलब ऑडिटर ये बोलना चाहता है कि शायद गलती हो पर हमारे अटेंशन में नहीं आई। वो बस ये बता रहा है कि हमने जो चेक करा उस हिसाब से nothing has come to our attention, हमारे प्रैक्टिशनर मतलब मेरे अटेंशन में ऐसा कुछ नहीं आया जिससे मुझे लगे कि अजम्पशन जो है ना वो गलत है, अजम्पशन रीजनेबल बेसिस नहीं है, अजम्पशन रीजनेबल बेसिस पर नहीं है, हमारे अटेंशन में ऐसा कुछ नहीं आया। हो सकता है ऐसा हो पर हमारे अजम्पशन में, हमारे अटेंशन में ऐसा नहीं आया। अश्योरेंस एंगेजमेंट का मीनिंग क्या होता है? जहां पर प्रैक्टिशनर कुछ कंक्लूजन देता है to enhance the degree of confidence of a user, कि यूजर का कोई कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए कहीं पे कुछ कंक्लूजन दे रहा है, वो कंक्लूजन दे रहा है, वो मैच करता है, वो मैच करता है कि जो भी सब्जेक्ट मैटर है, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, वो एज पर एफआरएफ बना नहीं बना, एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना नहीं बना। तो वो क्या मैच कर रहा है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो एज पर एफआरएफ बना नहीं बना। तो एफएस जो कहलाएगा ना, ये कहलाता है सब्जेक्ट मैटर, क्या कहलाता है? Subject matter. एफआरएफ जो कहलाता है, कहलाता है क्राइटेरिया, ये कहलाता है क्राइटेरिया। ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो एफआरएफ मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना नहीं बना, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बना नहीं बना।
तो ये देखो, ये होता है इसके अंदर सब्जेक्ट मैटर होता है, एक सूटेबल क्राइटेरिया होता है। सूटेबल क्राइटेरिया मतलब कोई बेंचमार्क जिसके अगेंस्ट में सब्जेक्ट मैटर को इवेल्युएट करूं, कि मतलब ये मैंने एफएस को लेके एफआरएफ के अगेंस्ट इवेल्युएट कर रहा हूं कि एफआरएफ ऐसे बोलता है कि अकाउंटिंग ऐसे होनी चाहिए, क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी उसी हिसाब से बना नहीं बना, ये चेक करने के लिए। तीन पार्टीज कौन कौन सी होती है इसके अंदर? ऑडिट करने वाला, करवाने वाला और जिसको रिपोर्ट देनी है। ऑडिट करने वाला, करवाने वाला, करवाने वाला और जिसको रिपोर्ट देनी है। प्रैक्टिशनर जो जनरली मतलब ऑडिटर होता है, मतलब एक तरह से ऑडिटर से ब्रॉड टर्म हो जाती है, ओनली ऑडिटर नहीं होता इसके अंदर, बहुत सारी चीजें आ जाती है कुल मिला के इसके अंदर। कुल मिला के जो एक तरह से अश्योरेंस देता है, जो अश्योरेंस देता है वो यहाँ पे आ जाता है। रिस्पॉन्सिबल पार्टी जो सब्जेक्ट मैटर बनाती है, जैसे मैनेजमेंट हो गया, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रही है, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रही है, तो ऑडिट करने वाला, करवाने वाला, जो रिस्पॉन्सिबल पार्टी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रही है और जिसको रिपोर्ट देनी है, अब इंटेंडेड यूजर जैसे शेयर होल्डर, इनको रिपोर्ट देनी है। Size sufficient and appropriate audit evidences लेने होते हैं ऑडिटर को। सफिशिएंट मतलब क्या होता है? क्वांटिटी, क्वांटिटी। अप्रोप्रिएट क्या होता है? Quality of evidence, quality of evidence, ठीक है ना, ये अपने पढ़ा हुआ है। क्वालिटी अप्रोप्रिएटनेस होती है, क्वालिटी अप्रोप्रिएटनेस होती है। रिटर्न में रिपोर्ट देनी होती है, ठीक है। ऑडिट रिव्यू में डिफरेंस और रीजनेबल एंड लिमिटेड एश्योरेंस में डिफरेंस दोनों सेम होते हैं, अपने पढ़ा था, बस लंबा चौड़ा खींचा है इसे। ऑडिट क्या होता है सर? रीजनेबल एश्योरेंस एंगेजमेंट, ये रीजनेबल होता है, ये क्या देता है? Limited period, limited period. Audit के अंदर क्या होता है? ज्यादा प्रोसीजर लगते हैं डिटेल के अंदर, रिव्यू में कम लगते हैं, रिव्यू के अंदर कम लगते हैं। लोअर लेवल ऑफ एश्योरेंस होता है, ये हाई लेवल ऑफ एश्योरेंस होता है। इसके अंदर जो अपन को लगाने ना, इसमें इंक्वायरी, इंस्पेक्शन, ऑब्जर्वेशन, एनालिटिकल, सब मतलब सब कुछ लगाने हैं। इधर अपन को कम प्रोसीजर लगाने हैं, सही तो लेना है पर कम प्रोसीजर लगाने हैं। यहाँ पे जनरली एनालिटिकल प्रोसीजर लगा देते हैं, एक इंक्वायरी भी लगाते हैं। अब ये यही हो गया, रीजनेबल और लिमिटेड एश्योरेंस में क्या फर्क है? सेम भाई, ये हायर लेवल ऑफ एश्योरेंस होता है, ये लोअर लेवल ऑफ एश्योरेंस। इसमें एक्सटेंसिव प्रोसीजर, बहुत ज्यादा प्रोसीजर लगाते हैं, इसमें फ्यूअर प्रोसीजर थोड़ा कम लगाते हैं, इसमें थोड़ा कम लगाते हैं। इसमें रीजनेबल एश्योरेंस होता है, इसमें लिमिटेड कंक्लूजन देना पड़ता है, मतलब इसमें रीजनेबल होता है, इसमें लिमिटेड होता है। कुल मिला के ये ऑडिट होता है, ये रिव्यू होता है। क्या है ये जबरदस्ती खींचा इधर उधर तोड़ फोड़ के। अब एक और क्या है, duty in relation to the engagement and quality control standard की जो इंगेजमेंट और क्वालिटी कंट्रोल स्टैंडर्ड के हिसाब से ड्यूटी क्या होती है। ऐसे प्रोफेशनल अकाउंटेंट मेरी ड्यूटी क्या होती है, कुछ काम का टॉपिक नहीं है इसके अंदर, पर ठीक है कि मेरी प्रोफेशनल अकाउंटेंट है तो इंगेजमेंट स्टैंडर्ड फॉलो करने की मेरी ड्यूटी है। जितने भी इंगेजमेंट स्टैंडर्ड थे ना, S A, S R E, S I, तो मेरी ड्यूटी है मैं उनको फॉलो करूँ, मेरी ड्यूटी है उनके, मतलब सॉरी काम का नहीं है, मतलब तुमको आता है ऐसा, ऐसा नहीं कि इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट तो है कि मेरी ड्यूटी है उनको फॉलो करूँ। अगर गलती से मैं कुछ फॉलो नहीं कर पाया, कि मैंने कोई सा S A two thirty, S A five fifty कोई फॉलो नहीं कर पाया किसी वजह से, तो मुझे ना यूजर का वहाँ पे अटेंशन लाना है, मेरे को वहाँ पे लिख के बताना है कि भैया जी मेरे को फॉलो करना चाहिए था ऐसे 501, मेरे को इन्वेंट्री का काउंट करना चाहिए था, पर मैं नहीं कर पाया क्योंकि इन्वेंट्री बॉर्डर पे पड़ी थी, तो मैं नहीं कर पाया, उसके लिए मैंने अल्टरनेट प्रोसीजर क्या लगाया, तो वो लिख करो। आप नहीं करो, पहले तो करो, पर नहीं कर पाए तो एटलीस्ट बता तो दो कि आप नहीं कर पाए, नहीं कर पाए उस एसएस को फॉलो, एंगेजमेंट स्टैंडर्ड को फॉलो।
ठीक है। तो स्पेसिफिक प्रोसीजर अगर स्टैंडर्ड का मेरा इनइफेक्टिव है जो मैं नहीं कर पाया, तो मैंने आपने अल्टरनेट प्रोसीजर क्या लगाया है और रीजन क्या था कि आप डिपार्चर क्यों हुए, रिपन क्या था और डिपार्चर क्यों हुए, तो उसके लिए आप ड्रॉ करो यूजर का अटेंशन उधर, लाओ यूजर का अटेंशन, ठीक है ना। तो यही बोलता है कि कोई प्रैक्टिकल डिफिकल्टी आ रही थी, वो एक्सटर्नल कंफर्मेशन नहीं ले पाया है, तो वो बोल रहा है कि मैंडेटरी तो है नहीं, वाह ठीक है चलो छोड़ो, ऐसा नहीं। तो अल्टरनेट प्रोसेस उसने क्या, मतलब अल्टरनेट प्रोसेस लगाया है उसने, यहाँ पर अल्टरनेट प्रोसेस लगाया है कि अगर वो एक्सटर्नल कंफर्मेशन नहीं ले पाया तो उसने ई वे बिल वगैरह ये सब चेक कर लिए, तो बस ठीक है, उसको डॉक्यूमेंट करना है, उसको डॉक्यूमेंट करना है कि अल्टरनेट प्रोसेस उसने क्या लगाया है और रिपोर्ट में लिखना है। एक तो डॉक्यूमेंट करना है कि उसने अल्टरनेट प्रोसेस क्या लगाया है और डॉक्यूमेंट और रिपोर्ट में लिखना है, मतलब रिपोर्ट में बताना है, उनका ड्रॉ करना है यूजर का अटेंशन कि मैं ये नहीं कर पाया इस वजह से मैंने ये वाला करा है। ऑडिटरी क्वालिटी क्या होती है? अरे भाई बकवास, पहले वाले ओल्ड कोर्स में अच्छी थी ऑडिटरी क्वालिटी, इस बार अब कम चांसेस है ये वाले क्वेश्चन आने के, ओल्ड कोर्स में आया भाई अब कम चांसेस है फिलहाल हालांकि, पर ठीक है। ए बी सी डी वाला याद होगा ना, तो सी डी, सी के दो हो गए, डी एक पॉइंट हो गया। एफ जी एच आई, एक और तो ऑडिटर को क्या फाइनेंशियल मैटर से डील करना होता है, ठीक है ना, तो उसको आना चाहिए एरर फ्रॉड कैसे निकालने वो, ठीक है। अब ए बी सी डी वाला F G H I, A B C D F G H I वाला, वो जितनी भी अल्फाबेटिकल आते हैं ना, ये क्या जो बोलते हैं इसको अल्फाबेट, वो याद कर लो। सी डी, सी दो हो गए, D F G H I, A B C D E F, F G H I होता है, F G H I, I दो बार आ गया। A B C D P Q R S T, Q हटा देना बस एक, P Q R S T R S T P R S T, मतलब एस भी हटा दो क्यू भी हटा दो, मतलब एक एक वर्ड छोड़ के। तो ये हो गए, बहुत सारे अल्फाबेट हो गए। अब इससे बना लो जो जो बन रहे, दो सी थे C C D, question clear, ये क्या, caution clear and discretion, caution clear and discretion, caution clear and discretion, caution clear and discretion, firmness, F F G H I, firmness, good temper, hardness, I integrity, I से वापस इंडस्ट्री भी लगा दो। अब उसके बाद क्या था, P R T, patience reliability tact, patience reliability tact. अब ये जितने याद हुए उतने कर लो, बहुत रेयर चांस है वाला क्वेश्चन आने का, ठीक है ना। फिर भी मैंने तुमको ट्रिक बना के दे दी, question clear, discretion, firmness, hardness, integrity, industry, judgement, patience, reliable, tactness, क्या ही है बस। अब ये ठीक है, ये ज्यादा ऑडिटर को मिला के फाइनेंशियल मैटर से डील करना आना चाहिए, उसको एरर फ्रॉड ढूंढना आना चाहिए, वो खुद एक गुड बिजनेसमैन होना चाहिए, एक अच्छा बिजनेसमैन होना चाहिए। बाकी फंडामेंटल प्रिंसिपल पढ़ा हुआ है ना, इंटीग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी और इंडिपेंडेंस भी एक अलग होना ही चाहिए, इंडिपेंडेंस एक अलग से होना ही चाहिए, तो इंडिपेंडेंस होना चाहिए, इंटीग्रिटी होना चाहिए, ह्यूमन क्वालिटी होना चाहिए, उसको technical requirement, professional training, education पूरा अच्छे से होना चाहिए, अकाउंटिंग का नॉलेज होना चाहिए। अरे यार बकवास चीज, मतलब चेपना है, ठीक है ना, ये हो गया। दोस्तों रीड मारना तो पॉज करके रीड मार लो, ठीक है, ये हो गया। चलो सर इसका अपना रिवीजन हो गया। मैं कोशिश करूंगा सारे चैप्टर का डाल दूं, एटलीस्ट जो बड़े चैप्टर है लास्ट के, खास करके बैंक ऑडिट, ऑडिट ऑफ कैसे वो different type of entity, audit of different item of financial statement, at least इनका तो डाल ही दूंगा। और ये मतलब बहुत से डालूंगा। और free fast track batch already बता दिया, अभी भी आपकी ऑडिट नहीं हुई है, मुझे नहीं पता किस टाइम पे देख रहे हो, पर ऑलमोस्ट पैंतालीस से अड़तालीस घंटे में पूरी ऑडिट आपकी हो जाएगी अच्छे से। अगर आपको लेना हो फ्री फास्ट ट्रैक बैच, कुछ चैप्टर के लिए एडमिन कॉस्ट देनी होगी आपको, मैक्सिमम यूट्यूब पे, पर कुछ चैप्टर के लिए एडमिन कॉस्ट पाँच सौ हज़ार रुपये ओनली अभी वाले अटेम्प्ट के लिए, बाद में बढ़ेगी भाई, बात क्यों नहीं बोल रहा, आप भी लेना हो ले लो ना, ठीक है ना, देख लेना वो आपको। बाकी बुक मैंने आपको बताई दी है, बुक प्यारी सी आपको ये वाली लेनी है तो बुक का भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको बहुत से नोट्स चाहिए, इसके नोट्स वगैरह भी चाहिए तो मैं बहुत से चैप्टर यूट्यूब Telegram Channel पर फ्री में दे देता हूँ। Telegram Channel नीचे लिंक दे देता हूँ मैं, आपको ज्वाइन करना हो तो कर लेना। और बेशर्मो इतनी मेहनत कर रहा हूँ, एक सब्सक्राइब तो कर दिया करो, लाइक चैनल सब्सक्राइब आपके जूनियर को सजेस्ट कर दिया करो, भाई हेमंत सर इतने अच्छे इतनी मेहनत कर लिया आपके लिए। पर बदतमीज लोग आप तो नहीं बेनिफिट उठा के चले जाते हो ना, ट्यूटर्स सब्सक्राइब करो, व्यूज इतने आ जाते, सब्सक्राइब नहीं करते बच्चे। चलो tata bye bye, see you, best of luck.